नामांकन करने के लिए उमीदवारों को गारियों के काफिले के साथ तो आपने जरूर देखा होगा लेकिन क्या आपने किसी नामांकन के लिए अर्थी पर सवार होकर के प्रत्याशी पहुँचे ऐसा देखा है ये सुनने में अजीब और हैरान कर देने वाला लगता है लेकिन सच है ऐसा हुआ है गोरकपुल में यहां से निर्दलिये चिनाव लड़ हे राजन यादव उर्फ अर्थी बाबा अर्थी पर सवार होकर कलेक्ट्रेट आफिस पहुँचे और अपना नामांकन किया गोरकपुल लोगसभा चिनाव को लेकर नामांकन की प्रक्रिया जारी है साथ में चरण में एक जून को होने वाले चिनाव के लिए प्रत्याशी लाव लशकर के साथ नामांकन करने पहुँच रहे है ऐसे में एक प्रत्याशी अर्थी पर बैठ कर नामांकन करने कलेक्ट् देखते ही देखते भीड खटी हो गई, लोग प्रत्याशी के इस अनोखे अंदास को देख कर चर्चा कर रहे हैं, लोगों का कहना है कि आखिर कोई अर्थी पर सवार होकर नामांकन करने कैसे आ सकता है, बता दे कि राजन यादब उर्फ अर्थी बाबा के पास MBA की जिगदी मगर उन्होंने नौकरी जुआई ना कर समास सेवा में उतरने का मन बनाया और वो पिछले कई चिनाव लड़ चुके हैं यह भरेष्ट सांसदो का जनाजा है यह भर्रस जनाजा लेकर इंआप अगरेपर क्लेक्टेट में आया हूं हूं नमनेशन करने देखी जोभी सत्ता कि जा रहा है ये अपने पैसा कमाने के लिए जा रहा है अपना धन पसू बन के जा रहा है ये जनता के लिए नहीं जा रहा है देखे आम जनता का कोई भी मुद्धा नहीं देखे बेरोजगारी तरी चरम सीमा पे है कोई भी काम इस पे नहीं बोलता है और सिछा पे कहीं भी बीना पैसा द राजन यादव को लोग अर्थी बाबा के नाम से जियारा जानते हैं। अर्थी बाबा ने सिर्फ अर्थी पर बैठ कर नामांकन ही नहीं किया। बलकि उन्होंने तो शम्शान घाट में अपना चिनावी ओफिस भी बनाये हुआ है। हाला कि गोरखपूर सीट से अर्थी बाबा का परचा निरस्थ हो गया और ये बात चर्चा का विशे बनी हुई है। गोरखपूर लोगसभा सीट पर 19 परचे अवैद पाए गए वही 13 परचों को वैद धोशित किया गया। बाबसका और लोगसभा सीट पर तीन परचे अवैद पाए गए और आठ परचों को वैद धोशित किया गया है। उत्रप्रदेश की गोरखपूर और बाबसका और लोगसभा सीट पर 7 मही से नामांकन प्रक्रिया शुरू हुई थी जो कि 14 तक चली। अब दो दिनों के लिए नामांकन पत्रों की जाँच की जाएगी और इसके बाद 17 जून को नाम वापसी का आखरी दिन होगा।